Hello student, कैसे हैं आप सब? Vinay Sharma big B of physics channel में आपका स्वागत है। तो राउंड टू का रिजल्ट भी आ गया ऑल इंडिया का, और ये भी पता चल गया कि किस स्टेट को कितनी सीटें वापस होनी है। तो HARYANA को बहत्तर सीटें वापस हुई हैं, और इसके साथ साथ एक दो और भी ऐसे पॉइंट आ रहे हैं जिनके कारण HARYANA के कटऑफ में बहुत ज़्यादा परिवर्तन हो सकता है। तो इस पर हम बात करने वाले हैं, तो आप वीडियो पर बने रहें। इसके पहले हम आपको बताना चाह रहे हैं कि Unacademy, Unacademy लेके आया है Unacademy combat, India's largest fortnight competition for NEET UG, best question by best Unacademy educator. तो ये एक टेस्ट सीरीज है Unacademy की जो ये चला रहे हैं। इसमें चैलेंजिंग क्वेश्चन रहेंगे, super fast fun with real time ranking है, आप अपनी रैंकिंग पता कर सकते हैं। कंप्लीट विथ आपको जो है दूसरों के साथ कंपटीशन करने का मौका मिलेगा, डिटेल वीडियो सॉल्यूशन रहेंगे, और इसके साथ साथ आपकी स्कोर, रेटिंग, अवार्ड, और आपको ये अमेजन के थाउजेंड, टेन थाउजेंड के वाउचर, फाइव थाउजेंड के first, second, third rank, forty, fifty rank तक मिलने वाले हैं। और इसकी ये टाइमिंग रहेगी दिसंबर तेरह को ग्यारह बजे। और ये देख लीजिए ग्यारह से बारह इलेवेंथ, ग्यारह से बारह ट्वेल्थ और ग्यारह से बारह थर्टीन्थ मतलब ड्रॉपर्स। और ये देख लीजिए इसका डिटेल, ये सिलेबस भी उन्होंने बताया हुआ है। और इसमें कैसे आप रजिस्टर्ड होंगे, इसको रजिस्टर्ड होने के लिए आपको Unacademy के लर्निंग ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और फिर उसके बाद रजिस्टर्ड होना है। और जो कोड है वो आपको यूज करना है, NEET ten को यूज करके आप उसमें रजिस्टर्ड हो सकते हैं। चलिए तो अब वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये हमारा महत्वपूर्ण वीडियो है क्योंकि HARYANA का जो पहले राउंड का कटअप था वो बहुत हाई गया था, तो उसको देखते हुए सभी बच्चे ये सोच रहे थे HARYANA स्टेट के कि आखिर कितने तक मिलेगा, क्या ऐसा तो नहीं होगा कि हमें कॉलेज मिलने में दिक्कत हो जाएगी। ये देख लीजिए आप, फर्स्ट राउंड का जो कटअप गया था HARYANA का, ये आपके सामने दिख रहा है। इसमें अनरिजर्व में 616, ईडब्ल्यूएस में 611, और बीसीए में 578, बीसीबी में 602 और एससी में 540। एआईआर की बात करें तो 13,000 तक अनरिजर्व में, 15,000 तक ईडब्ल्यूएस में, 31,000 तक बीसीए में, 19,000 तक बीसीबी में और 55,000 तक एससी में। तो ये कटअप जो है HARYANA का राउंड वन का गया था, लेकिन राउंड टू का कटअप नीचे जा रहा है। मैं आपको डिस्क्लोज करना चाहता हूं आज, ये बहुत ही एनालिसिस वीडियो है कि कटअप HARYANA का सेकंड राउंड का नीचे जाने वाला है और वो भी 600 से नीचे जा सकता है। तो ये एक बहुत बड़ी खबर है HARYANA के बच्चों के लिए जो परेशान थे कि ऑल इंडिया से उन्हें अगर नहीं मिल पाया था तो वो क्या डिसीजन लें। तो इसके दो तीन रीजन हैं जो मैं पहले आपको बता दूं, उसके बाद कटक, कटअप जो है वो डिस्प्ले करता हूं पूरा। पहला रीजन है कि HARYANA में जो ये बॉन्ड वाली थ्योरी आई है, इसके कारण बहुत से बच्चों ने यूपी या दूसरी जगह के कॉलेज ऑल इंडिया काउंसलिंग से ले लिए हैं, तो उससे HARYANA में भी सीट वेकेंट हुई हैं और उसके साथ-साथ ऑल इंडिया से भी पिछले बार की तुलना में ज़्यादा सीटें इस बार, लगभग 72 सीटें इस बार आई हैं। तो इन सबको देखते हुए कटअप नीचे ज़रूर जाना था। चलिए तो अब देख लेते हैं क्या है वो कटअप जो जाने वाला है। चलिए इसकी स्टडी करते हैं। तो देख लीजिए आप कि अनरिजर्व का कटअप जो है 599 मार्क्स 20,171 एआईआर तक, ईडब्ल्यूएस का 22,186 595 मार्क्स तक, बीसीए का 40,615 562 नंबर तक, बीसीबी का 585 27,219 और एससी का 518 71,791 नंबर तक हम ऐसा मान के चल रहे हैं कि जा सकता है। हम आपसे फिर से कहेंगे कि हमारा एक्सेप्टेशन है कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये कटअप जा सकता है HARYANA ROUND 2 का। उसका रीजन हमने बता दिया है, हमने जो रीजन समझे हैं उनके हिसाब से हम मान रहे हैं कि कटअप HARYANA का 600 के नीचे अनरिजर्व का जा सकता है। चलिए तो आप वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, सब्सक्राइब कर दें। अगर आप नए जुड़े हैं तो और भी अपने दोस्तों को हमारे चैनल को शेयर करें। और हम सब ये आशा करते हैं कि राउंड टू के कटअप में आपको अच्छा कॉलेज मिले और जैसे ही इसकी जानकारी और अपडेट होगी हमारे चैनल पर सारी जानकारी इससे रिलेटेड, मॉप अप राउंड से रिलेटेड, एम्स के सब मिलती रहेगी। तो आप चैनल से लगातार जुड़े रहें। Thanks for watching, please subscribe our channel.